हेलो फ्रेंड्स मैं संपला खुल करनी स्वागत करकी हूँ मेरे चैनल टेक टॉक्स में इस वीडियो सेरीज में मैं आपको ट्री डेटा स्टॉक्चर एक्स्प्लेन कर रही हूँ जिसमें से इस करेंट वीडियो सेशन का मेरा टॉपिक है रिकर्सिव प्री ओर्डर बाइनरी ट्रैवर्सल जिसमें मैं आपको प्री ओर्डर बाइनरी ट्रैवर्सल कैसे एक्जिक्यूट होता है recursively वो explain करने वाली हूँ, मैंने दो example भी इसमें लिये है, जिसके साथ मैं आपको ये explain कर रही हूँ content को जाने से पहले मैं आप सभी को request करती हूँ कि अगर अब तक आपने मेरे चानल को subscribe नहीं किया है तो please मेरे चानल Tech Talks को subscribe कीजिए और bell ringing रखिए तो चलो देखते हैं कौन-कौन से tree traversals होते हैं, जैसे अभी आप सबको पता है, tree जो होता है वो non-linear data structure होता है और अगर कोई भी data structure non-linear data structure है तो उसे travels करने के अलग-अलग तरीके होते हैं, अलग-अलग techniques होते हैं तो उन techniques का नाम है DFS and BFS, आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने उसको mention किया हुआ है tree traversals के बारे में जादा जानकरी चाहिए, तो मैं यहाँ पर shortcut link provide कर रही हूँ जिसमें, मैं सारे videos मेरे channel के, जिसमें मैं tree traversals explain कर रही हूँ उन सारे videos का playlist में यहाँ पर आपको provide कर रही हूँ तो चलो देखते हैं, in short, DFS और BFS क्या होते हैं तो DFS जो होता है, वो depth में जाके हर एक node को traverse करता है तो depth में जाके हर एक node को traverse करने के 3 sub types होते हैं जो होते हैं, pre-order traversal, in-order traversal और post-order traversal यह सारी चीजे in detail मैंने introduction वाले video में cover की है जो कि आप उस playlist में देख सकते हो अभी मैं assume करती हूँ कि आप लोगों को यह primary knowledge है कि initially और primarily, pre-order, in-order, post-order क्या होते हैं तो यह सारी depth first traversal technique है, जो कि root node की position पे निरबर होते हैं अगर root node before left and right है, तो उसको pre-order बोलते हैं अगर in between left and right है root node, तो उसको in-order बोलते हैं और left और right node के बाद अगर हम root node को traverse करते हैं तो उसे post-order हम बोलते हैं दुसरा जो technique होता है, वो होता है BFS, तो BFS जो होता है वो breadth first traversal होता है breadth मतलब वो level-wise traverse करता है, इसलिए उसको level-order traversal भी बोलते हैं तो level-wise अगर मुझे traverse करना है, तो मैं breadth-first traversal यूज़ करूँगी और depth-wise मुझे traverse करना है, तो मैं pre-order, in-order, post-order traversal technique यूज़ करूँगी तो इस वीडियो session में मैं focus कर रही हूँ binary tree traversals जिसमें से हम देखने वाले है pre-order traversal, जिसका हम recursive algorithm इसमें रेखने वाले है उसको जाने से पहले, मुझे आप लोगों को ये sequence remind करना है, जो कि pre-order के लिए हमें follow करना है जो होता है NLR, N stands for root node, आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने फिर से यहाँ पे वो slide include की है जिसमें मैं remind कर रही हूँ कि सबसे पहले हमें traverse करना है root node, root node stands for N next root node के बार हमें जाना है left sub child को और left sub tree को जो की होगा आपका L और उसके बार हमें जाना है right को जो की हो गया आपका R right sub tree, right child को हमें जाना है, तो वो हो गया आपका R तो हमें क्या sequence follow करना है root, then left, then right यहाँ पे मैं आपको recursive algorithm explain कर रही हूँ very simple recursive algorithm होता है, बहुत simple होता है, जिसमें सिर्फ तीन line बहुत important होती है और यही recursive algorithm जो होता है न, वो बाकी pre-order जो है यहाँ पे थोड़ा सा change करके, थोड़े से line उपर नीचे करके हमें in order और post order के लिए भी मिल जाता है वो detail में आपको in order के वीडियो में बताऊंगी या post order के वीडियो में भी बताने वाली हूँ तो अभी आप ध्यान में रखो कि अगर pre-order में आगर आपको traverse करना है तो आपको क्या करना है तो यह हो गया आपका function का name recursive है इसलिए हमें function तो use करना पड़ेगा और उसको एक root जो तुमारे tree का root है वो हमें pass करना होता है सबसे पहले हमें condition check करनी है कि अगर root मेरा null है तो यह कुछ भी हम perform नहीं करेंगे अगर root null नहीं है मतलग कि आपके tree में कोई value available है तो ही हम उसको traverse कर सकते है अगर आपका root null है इसका मतलग तुमारा tree empty है तो हम traverse नहीं करेंगे अब यहाँ पर देख सकते हो कि main three steps यहाँ पर मैंने लिखी है सबसे पहले है आपका processing of the root node जो कि आपका root node के information part को display करेगा तो यह हो गया हमारा root node traversal और the processing of the root node उसके बाद next क्या है आपका आप देख सकते हो यहाँ पर L मतलब कि left subtree और left child तो आपको क्या करना है आपको recursively pre-order function फिर से call करना है और आपको left child को root node बनाना है अगर मैं यहाँ पर left child का address यहाँ पर pass कर लेती हूँ तो यह function call करते time जो आपका variable है वो root node बन जाएगा और वो root node उस subtree में left subtree का वो root node बनके आगले वाली चीज़े फिर से execute हो जाएगी तो यह हो गया आपका left और left होने के बाद हमें कहाँ पर जाना है right subtree को तो इसलिए आपकी third step हो गई pre order को हमें call करना है जिसपे हम pass करने वाले है address of right child तो यहाँ पर right child का address में pass कर रही हूँ जो की function call होने के बाद वो खुदी root node बन जाएगा किसका right subtree का sorry यहाँ पर by mistake copy paste करते time में update करना भूल गई तो यहाँ पर होगा right subtree तो right subtree का जो हमें यहाँ पर call करना है right subtree को root node बनाना है तो वो हो जाएगा तो इसी तरह से हमें यह continually execute करते जाना है जब तक हमारा root node नल नहीं हो जाता तो recursive function call जो होता है वो internally work होता है with the help of implicit stack आप लोगों को implicit stack का concept पता होगा implicit stack मतलब जो internally system use करता है वो stack होता है implicit stack तो recursive function के time हमेशा stack use होता है जो होता है वो implicit stack तो stack की मदद से यह सारे execution execute हो जाएंगे यह सारे function execute हो जाएंगे वो मैं आपको one by one example के साथ explain करने वाली हूँ यहाँ पर इस slide मैंने already introduction वाले video में explain की हुई है आप video pause करके भी यहाँ पर देख सकते हो सेम चीज़े explain की है कि हमें process करना है root node को उसके बाद हमें left पे जाना है left child अगर present है तो हमें left पे जाना है उसको root node बना के फिर से सारी चीज़े execute करनी है अगर left child नहीं है तो हमें right को जाना है और फिर से सारी चीज़े execute करनी है उसको right child में जाके, उसको root बनाके, फिर से left child को present है या नहीं चेक करना है, और continually यही execute करते जाना है, till आप सभी nodes process कर लेते हो तब तक, तो चलो देखते हैं, यह वाला example हम recursive function के साथ कैसे execute करते हैं, यहाँ पर steps पर फिर से remind की है, आपको सबसे पहले क्या process करना है, तो root node, root node process करने के बार, उसको display करना है, तो यहाँ पर मैंने A को display कर लिया, उसके बाद A का left child है B, तो उसको हमें root node बनाके, उसको process कर लेना है, और A का right child है C, तो उसको भी हमने root node बनाके, उसको process कर लेना है, तो यही हम algorithm के साथ कैसे करेंगे, तो यहाँ पर मैंने algorithm फिर से दिया हु हुआ है जिस पर सारी चीज़ें आप देख सकते हो कि step तीनों step में यहां पर include की हुई है तो अभी आप देखते हैं कि हमें यह कैसे करना है तो चलो start करते हैं यहां पर start करने के बाद मैं आपको pre-order traversal यहां पर कर रही हूँ, जो कि आपका output होगा इस algorithm का, तो सबसे पहले start करते हैं हम root node से, क्यूंकि इस tree का root node जो है, वो है a, a को हम यहाँ पर pass करेंगे, हमें check करना है, root node is not equal to null, वो null नहीं है, इसलिए मेरा first step हो गया, उसको process करना है, तो यह हो गया root node a process, अभी उसके बाद pre-order फिर से ह उसका left child हमें pass करना है, तो a का left child क्या है, b, तो हमें b यहाँ पर pass करना है, और b हमारा बन जाएगा root node, अभी आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, कि उसको call करने से पहले system में internally क्या-क्या changes होते हैं, तो system यहाँ पर stack use करने वाली है, जिस पे वो current root जो होता है a, उसको व अभी यह function call होगा pre-order और उसमें हम a का left child pass कर लेंगे, जो हो गया आपका root node, तो यह हो गया, b अभी आपका root node हो गया, यहाँ पर आपको check करना है, b का root, b null है या नहीं, वो null नहीं है, इसलिए हमें b को process कर लेना है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो, कि मैंने यहाँ आपक b का left child pass करेंगे, अभी उसको pass करने से पहले, मुझे क्या करना है, b को b यहाँ पर push करना पड़ेगा, b को push करने के बाद, हम b का left child, जो की null है, null को हमें function को pass करना पड़ेगा, क्योंकि b का left child जो है, वो null है, b के left pointer में क्या होगा, null, क्योंकि b है अपका child node, sorry, leaf node, इसलिए उस सकते हो, वो अंदर जाके, root is not equal, tunnel, condition false हो गया, और वो फिर से execute करके, b को वो pop कर लेगा, b को pop करके, वो next statement के जाएगा, जहां के, जहां तक की next statement का सवाल है, आपको फिर से pre-order call करना है, और b के right को pass करना है, अभी, b के right को pass करने से पहले, फिर से वो current root node को, a को यहाँ पर push क करेगा, push करने के बाद, उसके right child को, मतलब कि फिर से null को, वो pass करेगा, अभी, आपका root node फिर से null हो गया, क्यूंकि b, lift node है, उसके right child में भी कुछ नहीं है, यह भी condition false हो गया, तो फिर से यह return हो गया, और यह function आपका execute करके, return हो जाएगा, तो वो कहां पर जाएगा, तो इस time, अभी वो return करते time, वो process root node जो अभी A हुआ था, उसके, उसका left subtree उसका हो गया है, तो वो pre-order को, फिर से जाएगा, pre-order right child को जाने के लिए, वो A को pop करेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, कि मैंने यह popping function लिखा हुआ है, A को pop करते, करने के बाद, वो pre-order right child को जाएगा, तो A का जो red child है, उसको वो pass करेगा, तो वो क्या है, C, अभी वो C, root node बन जाएगा, अभी C को आपको फिर से check करना है, कि वो null है, या नहीं, वो null नहीं है, इसलिए वो root को process कर लेगा, तो current आपका root node क्या है, C, तो उसने C को process कर लिया, C को process करने के बाद, फिर से next step हमारी क क्या है, C के left child को pass करना है, तो C के left child को pass करते time, फिर से हमें C को यहाँ पर push करना है, C का left child है, null, null को मैंने यहाँ पर pass कर लिया, root node is not equal to null, condition false हो गया, वो return जाएगा, फिर से pre-order, जिसमें हमें right child को pass करना है, right child भी हमारा null है, फिर से यह अंदर जाके condition false हो, कि return हो जाएगा, और आपका execution यहाँ पर stop हो जाएगा, क्योंकि आपकी stack भी यहाँ पर empty है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपका pre-order reversal जो है, वो A, B, C है, जो कि given tree का condition fulfill कर रहा है, अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, कि हमारा यह algorithm execute करके हो चुका है, इस example के लिए, और अब हमें अग वाला वाला example देखना है, जो कि आपको explain करेगा कि फिर से अगर हमें pre-order का execution करना है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं, तो चलो देखते हैं कि यहाँ पर हमें क्या करना है, फिर से मैंने यहाँ पर algorithm लिखके रखा है, then आपको दो मिनिट के लिए आपको वीडियो pause करके आप देख सकते हो, हि अगर यह आपको समझ में आ रहा है, तो वो कैसे हो रहा है, नहीं तो मैं यहाँ पर explain कर रही हूँ, आप देख सकते हो कि यह जो example है, वो example मैंने last solved example में भी cover किया था, तो primarily आपको पता है कि pre-order reversal कैसे होता है, तो चलो हम start करते हैं root node से, तो सबसे पहले यहाँ प रखा चकी हूँ, और यहाँ पर मैं pre-order reversal आपको display कर रही हूँ, जो कि आपका इस recursive algorithm का result होगा, और output होगा, तो चलो हम root से start करते हैं, तो यह 10 जो है, वो आपका root node हो गया, जो कि not null है, null नहीं है, तो हमें सबसे पहले उसको process कर लेना है, तो यह मैंने process कर लिया, अभी pre-order को हम call करने वाले है, जिसमें हम A का left child pass करने वाले है, A का left child pass करने से पहले हमें इस 10 को stack में push करना है, तो यह हो गया हमारा 10 stack में push, अभी उसके बार 20 जो है left node as a pass करते time हमारा 20 root node हो गया, जो कि null नहीं है, उसके बार हमें उसे process कर लेना है, तो यह हो गया process, अभी currently root node जो हम left child हमें यहाँ पर पास करना है जो की है नल तो यह यहाँ पर जाके चेक करेगा नल नहीं है तो यह condition false हो गया तो यह return जाके आपके next statement पर चला जाएगा जो ही आपका step 3 जिस पे हम right child उसको पास करने वाले हैं अभी 20 का right child है 30 तो 30 को यहाँ पर पास कर लिया और 30 हो गया हमारा root node जो की not null है तो उसको हमें process कर लेना है तो यह हो गया आपका 30 process उसके बाद फिर से हमें 30 का left child पास करना है as a root node तो उससे पहले हमें 30 stack में push करना पड़ेगा तो यह हो गया stack में 30 push और उसका left child जो है 50 उसको पास करके हम हमारा current root node जो है वो 50 बन जाएगा तो उसको हम process कर ल 50 के left child को pass करना है जो कि है null तो कुछ enter function call होगा but condition false से इसलिए वो return जाके next statement पे चला जाएगा फिर से 50 के right child को pass करना है फिर से function call होगा but condition false से इसलिए वो return आजाएगा और return आके ये 30 को वो pop कर लेगा क्योंकि 30 का left sub tree process करके हो चुका है और उस time आपको step 3 पे वो return आएगा और 30 के right child को pass कर लिया तो हो गया 60 as a root node तो 60 root node हो गया जो कि not null है तो सबसे पहले उसको process कर लेते हैं process करने के बाद अभी 60 के left sub tree को process करना है और recursively call करना है बट जो कि है null क्योंकि 60 भी आप देख सकते हो कि leaf node है तो 60 भी यहाँ पे root node बन गया sorry 60 का left child जो कि null उसको root node बना रिया condition false हो गया वो return आ गया और step 3 को मैंने call कर लिया अभी step 3 को call करने के बाद उसके 60 के right child जो कि फिर से null है उसको root node बना लिया condition आपका false हो गया वो भी return आ गया तो अभी क्या होगा आपके stack में से 30 sorry 10 pop हो जाएगा क्यों 10 pop होगा क्योंकि जहां हमने 10 के left child को call किया था वहाँ पे हमने 10 को push किया था तो अभी 10 के right sub tree की बारी है तो यह हो गया आपका 10 pop और उसके right child को हमने यहाँ पे as a root node बना लिया तो 40 को हमने यहाँ पे pass कर लिया root node हमारा 40 हो गया यह condition भी true हो गया तो हमें सबसे पहले 40 को process कर लेना है तो यह हो गया 40 को process करके अभी उसके बाद हमें फिर से pre-order call करना है जहां तक की 40 का सवाल है 40 भी leaf node है तो 40 के left और right दोनों में भी null है इसलिए वो call करने के बाद भी य जह से वो फिर से return आ जाएगा और next statement पर जाएगा फिर से right child जो है वो null है फिर से condition false होके वो return आ जाएगा आपका stack भी empty है और आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका पूरा tree pre-order में traverse होके ready है तो यह हो गया आपका pre-order traversal जो कि है 10, 20, 30, 50, 60, 40 तो thank you friends for listening and watching my video अगर आपको मे तो आप please मेरे video को like करना ना भूलिए और like करने के बाद friends के साथ share करना ना भूलिए यहाँ पे मैं आपको subscription link provide कर रही हूँ तो please मेरे channel को subscribe कीजिए और bell ringing रखिए उसके साथ साथ मैं यहाँ पे आपको कई नए videos का link भी share कर रही हूँ और इस playlist को भी share कर रही हूँ so thank you friends stay tuned with tech talks thank you